हाँ तो दोस्तों एक्सारो टाइल्स के क्वार्टर टू के नंबर आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको एक्सारो टाइल्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर क्वार्टरली बेसिस पे सेवन परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है 72 करोड़ पे। और अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर 24 परसेंटेज से बढ़ा है और ये नंबर आया है one crore thirty four lakh rupees पे। तो डेफिनेटली देखा जाए तो सिक्वेंशियल बेसिस के नंबर भले ही इतने अच्छे हैं, लेकिन अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे रेवेन्यू का नंबर नाइनटीन परसेंटेज से गिरा है और जो नेट प्रॉफिट का नंबर है वो यहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंटेज से हमें गिरता हुआ नजर आया है और ये नंबर आया है वन पॉइंट थ्री फोर करोड़ पे। तो डेफिनेटली देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस के जो नंबर है वो हमें यहाँ पे काफी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग नजर आते हैं। और अगर हम पिछले दो क्वार्टर के नेट प्रॉफिट के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो सिर्फ ढाई करोड़ के लगभग के नेट प्रॉफिट के नंबर हमें कंपनी के नजर आते हैं। तो देखिए अगर हम आने वाले दो क्वार्टर में अगर हम मान के चलें कि लगभग कंपनी साढ़े सात करोड़ रुपए अगर ये कंपनी कमा लेती तो पूरे साल का अगर दस करोड़ का भी अगर नेट प्रॉफिट का नंबर अगर कंपनी का आता है तो वहां पे भी लगभग पचपन का पी रेशियो में ये कंपनी का नजर आता है। तो वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखेंगे तो कोई ज्यादा ग्रोथ के नंबर देखने को नहीं मिल रहे और वहां पर अगर हम पी रेशियो के हिसाब से अगर हम बात करेंगे तो काफी ज्यादा ओवर वैल्यूएशन पे ये कंपनी हमें ट्रेड होती हुई नजर आ रही है। तो देखिए जिस काइंड ऑफ वैल्यूएशन पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है तो मुझे लगता है कि यहाँ पे स्टॉक ज़्यादा तो बढ़ने वाला नहीं है, लेकिन कितना गिरेगा ये मुझे मालूम नहीं है। लेकिन यहाँ पे कोई ज़्यादा बढ़ने के अपॉर्चुनिटीज़ क्या ये कंपनी, बहुत सारे ट्विटर हैंडल्स पे अगर आप देखोगे तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि बहुत ही छोटी कंपनी है, डबल हो जाएगी। देखिए डबल होने के लिए लगभग या आप ये मान के चल रहे हो कि लगभग हज़ार करोड़ के लगभग का मार्केट कैप ये कंपनी का होगा। और वहाँ पर अगर आप देखोगे अगर हम लगभग चालीस का पी रेशियो भी अगर हम मान के चलते हैं, यानी कि आपका ये एक्सपेक्टेशन है कि लगभग पच्चीस करोड़ के नेट प्रॉफिट के नंबर कंपनी के होंगे। तो देखिए पच्चीस करोड़ का नेट प्रॉफिट अगर कंपनी को करना है तो कहीं ना कहीं ढाई सौ से तीन सौ करोड़ के लगभग के कंपनी के रेवेन्यू के नंबर होने चाहिए, तब जाके वो नंबर होगा। तो वो चीज, वो लंबा प्रोसेस यहाँ पे रहेगा, तो वो तीन चार साल यहाँ पे कंपनी को लगेंगे। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे ख्याल से तो अभी इग्नोर करना ही सही रहेगा, अभी अवॉइड करना ही सही रहेगा। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि एक्सारो टाइल्स के जो क्वार्टर टू के नंबर्स हैं वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.